नमस्कार दोस्तों, राजनीति की बातों में आपका स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त dharmender kanwari. भूले बिसरे नेताओं की कहानी में दोस्तों आज हम बात करेंगे हरियाणा में पिछड़ों और गरीबों के आज तक के सबसे बड़े नेता जय नारायण वर्मा जी के बारे में। एक जमाना था दोस्तों जब जय नारायण वर्मा जी की एक हुंकार पर हरियाणा का पिछड़ा वर्ग, पिछड़ा समाज इकट्ठा होता था। और एक जमाने में चौधरी बंसीलाल को भी जय नारायण वर्मा से घबराकर एक मार्मिक अपील जनता को करनी पड़ी थी। वो मार्मिक अपील क्या थी वो भी आज इस वीडियो में हम जानेंगे। तो आइए दोस्तों, जय नारायण वर्मा जी की कहानी आपको बताते हैं। दोस्तों, गुलाम भारत में साल 1934 में एक बेहद अभावग्रस्त चौटाला गांव के गरीब प्रजापत परिवार में एक बच्चा जन्मा था जिसका नाम जय नारायण रखा गया। जयनारायण के माता-पिता ने कभी कल्पना भी नहीं की होगी कि उनके छप्पर के इस घर में जन्मा यह बच्चा हरियाणा का इतना बड़ा नेता बनेगा, क्योंकि उस समय तो दो जून की रोटी के लाले पड़ते थे सबको। चौटाला गांव वैसे तो चौधरी देवीलाल के परिवार की वजह से प्रसिद्ध है, लेकिन एक जमाने में पिछड़ों के बड़े नेता जयनारायण वर्मा जी की भी हरियाणा में तूती बोला करती थी। जयनारायण वर्मा जी के जो पिताजी थे वो रामसुखदास उनका नाम था और वो अपना पैतृक व्यवसाय करते थे। वो जानते थे कि अगर परिवार को तरक्की के रास्ते पर लेकर जाना है तो उसका एक ही रास्ता है कि जयनारायण को पढ़ाना पड़ेगा, बिना पढ़ाई के गुजारा नहीं हो सकता। जयनारायण बालक जब थे तो पढ़ाई में बहुत तेज थे। साथ लगते राजस्थान के संगरिया में उनके पिताजी ने उनको पढ़ने भेजा, वो प्राइमरी की शिक्षा वहां पे की और उनके पिता ने बड़े मुश्किलें उठाकर उनको फिर हिसार पढ़ने के लिए भेजा। वहां से उन्होंने 10वीं तक की शिक्षा हासिल की। इसके बाद जयनारायण जी ने बीए चंडीगढ़ से की और प्रभाकर की भी पढ़ाई की। पढ़ाई के दौरान वो लगातार वजीफे हासिल करते रहे और उनके सपनों को पूरा करने में इन वजीफों ने बड़ी मदद की। हिंदी, अंग्रेजी और पंजाबी तीनों भाषाओं पर जयनारायण वर्मा जी की गजब की पकड़ थी और भाषण ऐसा धारा प्रवाह देते थे कि रोंगटे खड़े हो जाते थे सुनने वालों के। गरीबों और पिछड़ों की समस्याओं को वो औरों से ज्यादा जानते थे, क्योंकि जन्म ही गरीबी में लिया था। उस समय तक पिछड़ा वर्ग का हरियाणा में कोई नेता नहीं था जब वो राजनीति में आए। तो वो इस चीज को, इस कमी को समझते थे कि जब तक पिछड़ा वर्ग को एक साथ लेकर नहीं चला जाएगा, उनको एक नहीं किया जाएगा, तब तक सत्ता उनको कुछ देगी नहीं।
वो अपनी पढ़ाई का उपयोग गरीबों के कल्याण के लिए करना चाहते थे। सबसे पहले तो विनोबा भावे जी के भूदान आंदोलन से जुड़े। उनको लगा कि विनोबा जी का जो आंदोलन है वो गरीब लोगों के उत्थान का मार्ग है, क्योंकि जिसके पास जमीनें नहीं हैं और जिसके पास जमीनें ज्यादा हैं वो जमीनें जरूरतमंदों को लौटा रहे थे, इसलिए वो इस आंदोलन से जुड़े। गांधी जी की विचारधारा से वो बहुत गहरे जुड़े हुए थे और खुद को गांधीवादी कहलाने में बहुत गर्व महसूस किया करते थे। हिसार के सर्वोदय भवन से उनका ताउम्र गहरा जुड़ाव रहा और इसको स्थापित करने में उन्होंने अपना जी जान से कोशिश की थी। जयनारायण वर्मा जी का राजनीति और समाज सेवा के अलावा कुछ और शौक भी थे दोस्तों। एक शौक था किताबें पढ़ना। उनका घर किताबों से भरा रहता था। वक्त मिलने पर वो किताबों के बीच होते थे। दोस्तों के साथ वॉलीबॉल खेलना और ताश खेलना और नियमित मॉर्निंग वॉक करना उनके जीवन के अहम हिस्से थे। उन्होंने खुद भी कई किताबें लिखी दोस्तों, क्योंकि वो जानते थे कि समाज को जागृत करना है तो लिखना होगा। उन्होंने जब मैंने रिक्शा चलाया एक किताब लिखी, गांधी सर्वोदय एक किताब लिखी, समग्र क्रांति नाम की किताब भी उन्होंने लिखी, नागरिक शक्ति, लोकतंत्र और सत्याग्रह पर भी उन्होंने अपनी कलम चलाई और उन पर किताबें लिखी। वो हरियाणा में भूदान योजना बोर्ड के मेंबर भी रहे और इमरजेंसी में उनको दो बार गिरफ्तार किया गया, एक बार तो मीसा के तहत गिरफ्तार किया गया। उन्होंने हरियाणा प्रदेश हरिजन सेवक संघ और नागरिक परिषद हिसार के वो कन्वीनर रहे। सर्वोदय के कामों में उन्होंने खुद को झोंके रखा और चौधरी देवीलाल की सरकार में वो खादी बोर्ड के चेयरमैन भी रहे। चौधरी देवीलाल उनसे बहुत स्नेह रखा करते थे। इमरजेंसी के दौरान जब वो जेल में रहे तो उनका देश के बड़े-बड़े नेताओं से संपर्क हुआ और उनको लगा कि अब राजनीति में आए बिना काम नहीं चल सकता। उन्नीस सौ सतहत्तर में जब वो रिहा हुए तो बरवाड़ा हलके से जनता पार्टी की टिकट उनको दी गई और वो विधायक चुने गए। उन्होंने अपने जीवन में दो चुनाव लोकसभा के भी लड़े और बहुत गजब तरीके से लड़े। उन्नीस सौ चौरासी में भिवानी महेंद्र भिवानी लोकसभा क्षेत्र से कांग्रेस एस के प्रत्याशी के रूप में उन्होंने चौधरी बंसीलाल के खिलाफ ताल ठोकी थी। शुरुआत में चुनाव चौधरी बंसीलाल के पक्ष में एक तरफा जाता दिखाई दे रहा था, लेकिन जयनारायण वर्मा चुनावी रण में गजब रणनीति के साथ उतरे थे और धीरे-धीरे करके उन्होंने चौधरी बंसीलाल को घेरना शुरू किया। उनकी जीप पर सारी पार्टियों के झंडे लगे होते थे और एक तरह से विपक्ष के नेता वो बन गए थे। और जयनारायण वर्मा जब गरजते थे गांव की चौपालों में तो सुनने वालों के बीच में जोश भर दिया करते थे और देखते ही देखते पिछड़े समाज के लोगों को उनके बीच ये आवाज आनी शुरू हो गई कि भाई जयनारायण वर्मा जी तो बहुत कमाल के नेता हैं, इनको तो वोट देना चाहिए।
और चौधरी बंसीलाल के पास जब ये खबरें पहुंचने लगी कि जयनारायण वर्मा माहौल को बदल रहे हैं, तो उनको अपनी जनसभाओं में यह कहना पड़ा कि देखियो भाई, इस जयनारायण के चक्कर में मने ना मरवा दियो, सोच समझ कर वोट देना है। ये ताकत थी उनकी पिछड़ों के बीच। उन्नीस सौ इक्यानवे में तक आते आते चौधरी बंसीलाल ने तो हरियाणा विकास पार्टी बना ली थी और इस बार चुनावी मैदान में हरियाणा विकास पार्टी से चौधरी जंगवीर सिंह पंघाल को टिकट मिली थी, जो खुद फौज में रहे थे और बहुत बड़े नेता उस समय के थे वो। और उनके सामने कांग्रेस ने टिकट दी जयनारायण वर्मा को, और दोनों के बीच चुनाव में चौधरी जंगवीर सिंह और जयनारायण वर्मा जी की आपस में दो बार मुलाकातें भी हुई। उनके चौधरी जंगवीर सिंह के बड़े बेटे हैं कमल सिंह जी, और कमल सिंह जी ने बताया कि जब वो दोनों एक दूसरे से मिले चुनाव में तो दोनों ने एक दूसरे को गले लगाया, क्योंकि आपातकाल में दोनों जेल में रह चुके थे। और दोनों ने हर बार यही कहा कि भाई मेहनत करना, जो जिसको जनता पसंद करेगी वो उसको वोट मिलेंगे। बहुत दोस्ताना चुनाव ये एक किस्म से रहा और ये चुनाव बिना तनाव के लड़ा गया, लेकिन जीत चौधरी जंगवीर सिंह को मिली और तीस हजार पाँच सौ पैंसठ वोटों से जयनारायण वर्मा चुनाव हार गए। जयनारायण वर्मा ने जी ने पिछड़ों के लिए ताउम्र संघर्ष किया। वो एक ईमानदार राजनेता थे। उन्होंने कई पार्टियां जीवन में बदली ताकि सत्ता हासिल करके पिछड़ा वर्ग के लिए कुछ बेहतर किया जा सके। और ये सच्चाई है कि हरियाणा में पिछड़ों के बीच आज तक जयनारायण वर्मा जी के कद का दूसरा बड़ा नेता नहीं मिला है। इस नेता का आज तक अभाव है। बीस दिसंबर दो हज़ार पाँच को उनका निधन हिसार में हुआ दोस्तों, और उनको जब अंतिम विदाई दी गई तो हिसार के हजारों लोग वहां पर जुटे थे। आज भी सर्वोदय भवन में जयनारायण वर्मा जी के जन्म दिवस पर, उनकी पुण्यतिथि पर उनको याद किया जाता है। सर्वोदय भवन से जुड़ी उनकी हजारों यादें हैं। हिसार में उनके बहुत सारे दोस्त आज भी उनको याद रखते हैं। और जयनारायण वर्मा जी ने पिछड़ों के बीच में जो जगह बनाई थी उसके लिए हमेशा उनको याद किया जाएगा। आपको भी दोस्तों अगर ऐसे किसी नेता के बारे में जानकारी है तो आप जरूर comment किया करें। किसी खास भूले बिसरे नेता के बारे में अगर आप मुझसे जानकारी चाहते हैं तो उस नेता के बारे में थोड़ी डिटेल comment बॉक्स में लिख दिया करें। अगर उनके परिवार के किसी आदमी का संपर्क है तो वो भी लिख दिया करें। मैं कोशिश करूंगा कि हरियाणा के हर भूले बिसरे नेता के बारे में हमारी ये पीढ़ी जानकारी हासिल कर सके, इसलिए वीडियो बनाए जा सके। तीन बजे हमारी दोस्ती जारी रहेगी दोस्तों। तीन बजे की चाय के साथ राजनीति की बातों का मजा लेते रहें। आज के लिए इतना ही। शुक्रिया, नमस्कार।